हलो गाइज वेल्कम बेक वार यूट्यूब चैनल लेविश करियर्स जैसे कि आपको पता है हमारे चैनल पे चल रही है दो प्लेलिस्ट एक है स्टॉप मार्केट के रिगार्डिंग और दूसरी है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के रिगार्डिंग अगर आप बेसिक एडव में लेवल पे स्टॉप मार्केट सीखना जाते हो और सेखना जाते हो एंग्लिश तो आत्रीह उन्माटी को सब्स्क्राइब कर सकते है और हमें फॉलिव कर्छीय कर सकते हैं अग्ज्या कर सो याग आफने काफी पर सुना होगा प Our bond विडियो को देख लें कि वह पिछले वाला पाराओ था तो आप किसी इसको अगर अच्छे तरिके से ग्रैब करना जाते हो प्लीज एक पर बुलिश और बेरिश मार्केट को देख लें तो इस लिए स्टार्ट करते हैं लॉग एंड शॉर्ट पोजिशन होता क्या है अगर पॉस्ट कीजिए मार्केट में बुलिश ट्रेंड चल रहा है तो इसका मतलब कि आपका अप्ट्रेंड चल रहा है तो अब ट्रेंड में आप क्या करेंगे अब ट्रेंड में आप करेंगे कि जो आपका मतलब इसका मतलब आप स्पोस्ट कीजिए किसी भी शेर की आप एक्जांपल ले लीजिए हम ले लेते हैं ताटा की एक्जांपल ले लेते हैं क 얼ume कि आपने जो 산 घ्राल से अपने प्रॉफिट लीना है उसमें आप करेंगेंम कि इस मिट रेम को सब्सक्राइब कि agar से ज्यादा भरेगा तो तो रहा है कि फोट आई है चले तौन उर्पार है ढूं कर दिद वो हम next video में discuss करेंगे कैसे आपने एंट्री लेनी है कैसे आपने stop loss लगाना है क्या होता है stop loss क्या होती है entry वह हम next video में discuss करेंगे आज आप यही समझिए कि अप्रेंट का मतलब कि आप 100 और की चीज़े लेकर उसको 110-120 आप जितने वी मतलब प्रॉफिट लेकर लेच रहे हो तो उसको आप वैसे प्रॉफिट कर सकते हो तो उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे लॉंग लॉंग वोजिशन ठीक है मतलब की लॉंग पोजिशन में क्या होता है आप पहले बाए करोगे यह राप करोगे इसेल तो बाए मतलब आपने लोग प्राइज पर अब ऑई किया और हाई प्राइस पर और व किया दो आपको पता जल जा रहेगा कि काफी तरी अच्छे तरीखे से आप बेरिश मार्किट में भी अच्छी खासी अर्णिंग कर सकते हो तो अगर आप एक्जांपल लें 2010 में 2008 में इंवेस्टर थे तो उन्होंने उस टाइम पे काफी अब यह साथ हजार क्रोड की अर्निंग करी थी वह क्या थी तब बेरिश मार्किट चल रही थी तब उन्होंने कैसे करी थी वह आपको देदेदे में बताऊगा अभी क्या है कि यह हमने हो गया बुलिश ट्रेंड में आपने ट्रेयर लिया पहले आपने बाइक या फिर या से के लिए चल वे आफ सब्事 यह कैसे हो गया कि चल रही है शर्ट कर ले उस में क्या होगा कि सबसे पेर ईसमें आप पहले करेंगे sell फिर आप करेंगे buy तो that means कि पहले आप sell किया फिर आपने buy किया तो इसको हम बोलेंगे short का position जैसे हम example लेते है कि short का example होता होगा क्या कैसे कि जैसे suppose किजिए आपके पास कोई आगे आपके एक mobile की दुकान है तो आपके पास कोई mobile लेने आगया iPhone 12 ठीक है तो आप suppose कीजिए आपके पास iPhone 12 जो है वो available नहीं है तो आप क्या करेंगे कि आप वो जो iPhone है वो किसी third जो आपका जान पहचान वाला होगा जो भी आपका मतलब आपके पास वाला जो retailer होगा जो distributor होगा उससे आप अप उधार के तोब बोरो करेंगे iPhone 12 और वो अपने कश्चमर को sell कर देंगे तो तब आपका क्या होगा कि तब आपको एक short हो गया आपको एक mobile जो है वो short हो गया तो वो आप क्या करेंगे वो आप अपनी company से जहां से आपका माल आता है वहां से आप उससे दुबारा लेकर वो दुबारा उसको वापस कर देंगे तो उसमें क्या हो गया कि आपका short हो गया तो अभी क्या है कि अगर long का position होगा तो पहले आप buy करेंगे पिर आप करेंगे sell अगर short का position लेना होगा तब आप पहले करेंगे sell फिर आप करेंगे buy और तो अभी यह चीज समझे है कि अगर आप long का कर रहे हो तो इसमें भी आपने कर दिया buy इसमें भी आपने कर दिया सेल अगर आप शौट कर रहे हो आप इसको बोलेंगे इसमें पहले कर दिया अपने सेल फिर आपने किया लेकिन कैसे आप मतलब कैसे आप बताएंगे कि आप लाउंका बाइं कर रहे हो और आप लाउंका सेल कर रहे हो कैसे आप बताएंगे किसी किस simple होगा आपका buy and sell अगर आप short का कर रहे हो तो यह होगा short sell आप बोलेंगे short sell एड़ आप इसको बाद में buy करते हो तो उसको short buy नहीं करोगे उसको बोलेंगे cover to buy तो वो तो फिर यह ओगा ना यहां से आपने बॉरो लिया था कि मतलब वहां से आपकी शॉटिंग है वहां पे आप कमर कर रहे हो तो यही था कॉंसेप लॉंग एंड शॉट पॉजिशन का इसमें आपको मैंने बताया जैसे अगर आप लॉंग का पॉजिशन ले रहे हो that means आपकी मार्फिट ऊपर जा रह रहा है आप चीज नों उसको में एक सोदसर ओस एक्सेट में बीच रहे हो सो श्रॉट में आप क्या करोगे शॉट में स्पोस कीजिए आपकी चीज चाल रहे हैं कोई भी शेट का प्राइस चल रहा है वह आपने क्या किया कि आपने पहले रुपिज में sell कर दिया. That means की वो आपको पूंदर रुपी स्का है अब न narrative डिसका आ हमने sell किया लेकिं जब उसका प्राइज ल leursca rupis आया तो आपने buy कर लिया, मतलब की आपने महंगा भेज दिया पहले भेज दिया, प्र आपने sell कर दिया तो आप क्या है कि आपको मैं भी बता दूँ कि आप कहा पर शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो इसके लिए पूरी स्टॉक मार्क्ट पर जितने भी शेर्स है आप सभी में नहीं कर सकते यह आपको लिस्ट लेनी पड़ेगी आपको अपने शेर ब्रोकर से जिसके साथ आपका अकाउ हमसे भी कॉंटक्ट कर सकते हो तो तभी मैं आपको यह को रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज अपना जो है अकाउंट इंजर ब्लोकिंग में हमारे साथ खोल लीजिए इसमें क्या कि आपने पहले सेल कर दिया फिर आपने वाय कर दिया ठीक है तो मैं जैसे आपको बता बड़े ही करना पड़ेगा क्योंकि इंडियन शेर मार्केट की अगर हम बात करें तो वह अलाओ करता है अपने इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए शॉर्ट सेलिंग तो उसमें क्या है कि आपको सुबा साड़े नौ बजे जब भी मार्केट 9.15 में जब मार्केट ओपन होत मैं आपको बताता हूँ वह रिस्टी कैसे है कि जैसे आप कीजिए कि आपने 100 रुपीज का सेल कर दिया थिक है तो आपको profit का होना था कि आप इसको बैय करते 50 रुपीज भी मींस कि आपको 50 रुपीज का फिर होना था profit लेकिन क्या है कि आपका यहाँ पर प्रॉफिट तो जो है वो लिमिटेड है वो जाना से जादा 100 रुपीज मतलब जीरो हो जाए ना तो तब आप बाई कर दोगे तो देट मेंज आपका जाना से जादा प्रॉफिट होगा 100 रुपीज का लेकिन अगर इम केस यह आपका शेर 100 से 200 300 400 मतलब उपर ज्यादा जाने रगा तो इसमें कि आपका जादा लॉस भी हो सकता है इसलिए शॉर्ट सेलिंग को जो है वो बोलते है रिस्की है तो आपको यह हम आगे बादे वीडियो में बताएंगे कि आप स्टॉप लॉस एंट्री और टार्गेट कैसे सब्ट करके लॉस से और बस सकते हो और कैसे एक अच्छा शेर अच्छे प्राइज पर बाई कर सकते हो हम आगे बताएंगे तो इसमें क्या है अगर आपने यहां पर लगाया होता इक सो दस रुपएबे यह साव से मतलब आपके एंटी जाने लगता तो तब क्या था कि तब आपका यूस शेर तो यहां से सेल हो जाता अब हम आज के लिए इतना ही वीडियो में डिसकस करेंगे आगे वाली वीडियो जो है वो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है और काफी कुछ आप सीखने वाले हो तो बने रहे हमारी यूट्यूब चैनल पे हमारी प्लेलिस्ट देखते रहें वान बाई वान सारी करें आज के लिए इतना ही मिलके हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें तब तब के लिए दोस्तों बाई बाई